अधे राधे, hello everyone, तो जैसा कि आप सबको पता है, मैं आपको B.S.A. 5th semester बाट में का जो paper second है, paper first के तो already मैं 4-5 lecture provide कर दी है, अभी मैं paper second पढ़ा रहे हूं, साथ मैं पढ़ा रहे हूं, क्योंकि एक्जाम में तो आपके दोनों पूछे जाएंगे, तो इसमें मैं आपको history of DNA, historical perspective जिसमें आपको मिसर से लेकिक Watson and Crick तक पढ़ना है, जिसमें आज हम पढ़ेंगे F.E. Griffith and Every का experiment, transformation experiment जो आपके मिल सकें ताकि आपको अच्छे समझ में आए, लेकिन उससे पहले अगर चैनल पे आप नए है तो प्लीज चैनल को like, share, subscribe कीजिए, और अगर इन notes के अगर आपको PDF चाहिए, तो उसके लिए हमारे टेलिग्राम चैनल जाइन कीजिए, और आपको कोई भी query या problem होती है, तो कि हम जो है, उसको salt अदर सकें, तो चलिए जानते हैं, ये दो scientist थे, कौन, grift और every, ठीक है, इन्होंने एक experiment किया, transformation का, मतलब किसी चीज को transform किया, एक से दूसरे में, ठीक है, transformation का मतलब क्या होता है, किसी चीज को एक चीज से दूसरे चीज में transform करना, क्या कहलाता है, transformation कहला तो इसी को grift और every का transforming principle भी किया, कहा जाता है, अब इस experiment में, इन्होंने क्या किया था, एक bacteria था, जिसको कहते है, streptococcus pneumonia, ठीक है, उन्होंने genetic material की discovery में, इसके पहले अभी तक आपने पढ़ा, कि Mendel ने factor कहा, बाकि, और scientist ने, किसी ने nucleic acid कहा, ठीक है, लेकिन इन्होंने क्य किया, grift experiment, next step था, डिसकवरी का, जिसमें genetic material को, किसमें देखा गया, streptococcus pneumonia, एक bacteria था, उसमें, इन लोगोंने क्या किया, आपने experiment के दौरान, during the experiment, grift और every ने, इस bacteria को, यानि कि streptococcus pneumonia, bacteria को क्या किया, culture किया, जिसको आप कह सकते हैं, prepare किया, कहा पे, lab में, ठीक है, इसको lab में culture किया, with so to pattern of growth, जिसमें इस bacteria ने दो pattern so किया, growth का, ठीक है, grift और every ने जो है, streptococcus नामक bacteria लिया, और इसको lab में क्या किया, culture किया, यानि कि prepare किया, और उस bacteria को prepare करने के बाद, पता चला गी, वो bacteria दो तरह का character so करता है, ठीक है, एक plate में उन्होंने क्या किया, पहले वाले bacteria को लिया, जो पहला character so कर रहा था, तो वो कैसा character so कर रहा था, इस्मूथ और उसकी colony जो थी इस तरीके से थी, इस्मूथ थी और कैसी थी, sine थी, ठीक है, इस्मूथ और sine थी, तो उसे नाम दिया गया, S third, ठीक, उसकी naming की गई S third, इस मूथ से इन्होंने S लिया, और third उसका नाम किया, S third, और third और भी कुछ उन्होंने देखा होगा, तो उसके basis पे इन्होंने नाम दिया उसका S third, और जो दूसरा bacteria इन्होंने culture किया, उसकी colony कैसी थी, उसकी colony rough थी, ठीक है, कैसी colony थी, rough colony, rough colony थी, जिसकी वज़े से दूसरा bacteria इन्होंने culture किया, उसकी colony rough थी, जिसकी वज़े से इन्होंने नाम दिया उसको R, R second, ठीक है, अब इनको दो तरीके के bacteria मिल गया है, अब इन्होंने जो ये difference था, smooth colony और rough colony, ये difference क्यों था, due to presence of mucus coat on S strain, S strain जो था, उसके उपर mucus की एक coat present थी, ठीक है, जबकि R strain जो था, उसमें वही चीज absent थी, ठीक है, अब इन्होंने experiment क्या क्या है, मैं इसको diagram से समझाती हूँ, ठीक है, यहाँ आप देख सकते हैं, diagram में, ये diagram है, ठीक, यहाँ पे इन्होंने क्या किया है, इसको दिखा रहा है, पहले इन्होंने क्या किया, ठीक है, यहाँ पे आप देख सकते हैं, सबसे पहला जो लिया बैक्टीरिया लिविंग S-strain लिया और एक बात समझ लिजए जो S-strain था ठीक है वो वाइरूलेंट था वाइरूलेंट का मतलब होता है बायलोजी में जो disease cause करता ठीक है वाइरूलेंट था disease causing था जबकि जो R-strain था वो क्या था non-vाइरूलेंट था ठ S-strain smooth था उसको S-third नाम दिया गया और वो वाइरूलेंट था और उस पे म्यूकस की कोट थी यह सारे character हो गया आपके S-strain के R-strain non-vाइरूलेंट था उस पे म्यूकस की कोट नहीं थी और वो disease नहीं cause कर रहा था तो जब पहले इन्होंने एक living S-strain को लिया और उसको एक मा माउस ले लिया उसमें इंजेक्ट किया तो इनका result क्या निकला कि माउस मर गया ठीक है अब उसमें कुछ तो ऐसा था जिसकी वज़े से क्या हुआ माउस मर गया दूसरा इन्होंने क्या किया एक living R-strain लिया जो कि non-vाइरूलेंट था और उसको एक माउस में इंजेक्ट कि क्या सुई लगाई ठीक है और माउस क्या था जिन्दा था क्योंकि उसमें S-strain नहीं था मतलब कुछ न कुछ S-strain में ऐसा material प्रेजेंट था जिसकी वज़े से जो है माउस मर गया पहली बार में दूसरी बार में फिर इन्होंने S-strain लिया लेकिन उसको हीट कर दिया यान living R-strain लिया ठीक है R-strain living लिया ठीक जिन्दा था R-strain जो बैक्टिरिया था और dead S-strain का dead part लिया और जब इन दोनों को mix करके माउस में डाला तो माउस क्या हुआ मर गया ठीक है अब इसका मतलब जो कुछ भी था वो क्या था S-strain में ऐसा कुछ तो था जिसकी वज़े से माउस मर जा रहा था R-strain को अलग डाला तो माउस को कुछ नहीं हुआ S-strain को heat-killed करके डाला मतलब उसको एकदम जला दिया मतलब उसके सारे material मर गया तो भी कुछ नहीं हुआ लेकिन जब living R-strain और dead S-strain को heat-killed देने किया dead था उसको माउस में डाला तो माउस क्या हुआ मर गया तो यहां पर experiment क्या था गिर्फ और इनका कि both S-R and S-strain ग्रिफ इंजेक्टेड मैंने जैसा कि बताया इंजेक्ट किया both R and S-strain the one which was infected with S-strain well developed pneumonia and died while that infected with R-strain stayed alive यही बात मैंने आपको समझाई कि जब इन्हों ने जिसमें pneumonia cause था ठीक है S-strain में जो S-strain था जब उससे इन्होंने इन्फेक्ट कराया तो क्या हुआ माउस मर गया जबकि R-strain वाला जिन्दा था second stage में क्या हुआ Griffith heat killed the S-strain heat killed किया तो infected mice जो है mice infected तो हुआ लेकिन मारा नहीं जिन्दा रहे गया फिर उन्होंने क्या क्या heat killed को mix किया और live R-strain लिया दोनों के mixture से क्या हुआ mice मर गया in this edition he found living S-strain bacteria in dead mice ठीक है dead mice में उन्होंने क्या किया living S-strain bacteria का पाया तो इसका मतलब उस S-strain bacteria में कुछ तो ऐसा genetic material था जो उसमें जा के क्या कर रहा था उसको kill कर दे रहा था ठीक है kill कर दे रहा था तो यहां पर इनके experiment में basically यही चीज हुई अब इनी से related और एक scientist थे इसलिए मैं इसको साथ में पढ़ाऊंगी एवरी मैकलियाड और मैककार्टी ठीक है इन्होंने भी transformation experiment दिया इन्होंने in vitro मतलब ठीक है cell के अंदर क्या किया इसी जो है इसी चीज को perform किया इसी function को जो grift और एवरी ने किया था ठीक है repeated grift experiment in vitro virulent से ठीक है virulent में change हो जा रहा है इसी चीज को पता लगाने के लिए इन्होंने experiment किया तो इन्होंने क्या देखा आपने experiment में virulence in pneumococcus depends on a polysaccharide capsule which present on S-virulence इन्होंने S-virulence पे देखा कि एक polysaccharide ठीक है polysaccharide जबकि जो R strain था उस पे ये चीज absent थी ठीक है उस पे ये चीज absent थी नेक्स्ट क्या किया इन्होंने the cell of non-capsulated type यानि कि R type को treat किया इन्होंने extract of DNA from capsulated strain S-third का इन्होंने क्या किया DNA निकाल लिया और उसको किसके साथ treat किया R के साथ ठीक है this phenomenon of transfer of character called transformation यही बात एक्दम अच्छे से every और gift ने नहीं बता पाया तो इन्होंने बताया कि इस phenomenon को जो transfer किया इन्होंने genetic material को इस genetic material को R third strain में तो उसी को क्या कहा गया transformation कहा गया तो फिर when extract was treated with DNA DNA एक enzyme होता है जो किसको destroy करता है DNA को this transforming ability lost while when treated with protease enzyme will destroy protein did not affect transformation जब इन्होंने DNA के साथ ठीक है उसी mixture को जिसमें R third को transfer किया था DNA क्या करता है एक enzyme हो जो DNA को transform करता है ठीक है तो DNA को तोड़ता है तो जब इन्होंने उस strain में DNA को डाला तो R strain क्या हो गया destroy हो ठीक इसका मतलब हो क्या था genetic material था DNA उसमें था और जब इन्होंने उसी में protease डाला एक ऐसा enzyme जो protein को transform करता है तो protease अब जब उसमें protein था इन्हें DNA आपका DNA जो है उसका genetic material जो है protein का सोड़ी न बना होता है nucleic acid का बना होता है तो protease जाला तो protein रहेगा तो कैसे टूटेगा तो इन्हें पता चला कि इसमें क्या है यह genetic material है DNA से बना है तो यहां पर यह चीज प्रूफ विद इस experiment प्रूफ दर जन्टिन इस जन्टिक material not protein कि जन्टिक material DNA है प्रूद्ना की protein यहां पर देखिए इन्होंनों क्या किया है experiment मैं आपको दिखाती हूँ यहां पर smooth acid strain लिया है ठीक है इसको particularly purified किया cell को अब एक तरफ क्या लिया एक cell का extract लिया यहां पर और DNA से treat किया treated cell extract mixed with R strain non pathogenic जो था उसको incubate किया और mouse में क्या किया inject किया mouse जिंदा था ठीक है क्योंकि DNA क्या किया उसको तोड़ दिया जिसकी वज़े से R strain transform नहीं हो पाया लेकिन यहीं जब यहां पर क्या किया protease डाला गया तो तो protein को तोड़ेगा जबकि यहां पर DNA को डाला गया था अब DNA क्या हुआ माइस में inject जब किया गया तो वह mouse में पास हो गया जिसकी वज़े से वह मर गया ठीक है तो यहां से यह पता चलता है कि DNA जो है genetic material है ना की protein तो आज के lecture में बस हम इतना ही पढ़ेंगे अब next lecture में हम पढ़ेंगे हारसे और चेज का experiment बैक्टीरियो फास पर यह भी आपके लिए बहुत जोड़ी है आपके स्लाइबस में है आज के लिए इतना ही बस नमस्ते रादे रादे